IndiaTV YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
स्वागत है आप सभी का, आप देख रहे हैं Kurukshetra. मेहमान जुड़ चुके हैं हमारे साथ, किशोर तिवारी जी शिवसेना के नेता हमारे साथ हैं, वाई सी पवार साहब पूर्व I P S officer हैं और पी के जैन साहब आप भी रिटायर्ड I P S officer हैं। आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है सर। और हमारे साथ राम कदम जो कि बी जे पी के एम एल ए हैं वो जुड़ने जा रहे हैं, उनको हम देख पा रहे हैं, थोड़ी देर में उनसे हम बात कर पाएंगे। एक छोटी सी पृष्ठभूमि, फिर हम बातचीत शुरू करते हैं। पूरे महाराष्ट्र में इस वक्त हंगामा मचा हुआ है एक पुलिस वाले की गिरफ्तारी को लेकर के। ऐसा लगता है जैसे कि एक ए एस आई की गिरफ्तारी से ठाकरे सरकार हिल गई है, क्योंकि आज मुख्यमंत्री की मुलाकात हो रही है शरद पवार से, शरद पवार के अपने मंत्रियों से, मुख्यमंत्री के पुलिस कमिश्नर से, एक स्पेशल कमिश्नर की, जॉइंट कमिश्नर की मुख्यमंत्री से उनके घर पर मुलाकात। ये सब क्यों है? क्योंकि सचिन वाज़े नाम का एक ए एस आई गिरफ्तार हुआ है। ये सचिन वाज़े कौन है आपको थोड़ा सा मैं बता दूं। अंबानी परिवार के घर के बाहर विस्फोटकों से भरी जो गाड़ी मिली थी, उस गाड़ी को रखने के आरोप में मुंबई पुलिस के एक इंस्पेक्टर को गिरफ्तार किया गया है। उस गाड़ी को रखने वाला शख्स जो वो गाड़ी चला के आया था, स्कॉर्पियो गाड़ी, वो जिस गाड़ी में बैठकर फरार हुआ वो गाड़ी मुंबई पुलिस हेडक्वार्टर से बरामद होती है। और ये सब कुछ तब हुआ जब एन आई ए ने इस केस को टेक ओवर किया ए टी एस से। तो आखिर हो क्या रहा है इस वक्त मुंबई पुलिस के अंदर और मुंबई में? ये सीधा सवाल मेरा, अगर राम कदम साहब हमारे साथ जुड़ गए तो जरा बता दें। अच्छा राम कदम जी, आपका भी आ, स्वागत है। मैं आपके पास पहले इसलिए आना चाह रहा था क्योंकि विपक्ष यूं तो आरोप लगाता है, हम हर जगह देखते हैं केंद्र या कोई भी राज्य हो, सरकार को घेरना काम होता है, लेकिन इस स्पेसिफिक केस में देवेंद्र फडणवीस आपकी पार्टी के महाराष्ट्र के नेता, उन्होंने जब सचिन वाज़े का नाम सबूतों के साथ ले लेकर आरोप लगाने शुरू किए विधानसभा के अंदर, तब जाके महाराष्ट्र सरकार ने कोई एक्शन किया। आप क्या समझ पा रहे हैं, ये क्या घालमेल हो रहा है इस वक्त?
थोड़ी सी इस बात में मैं चेंज करना चाहूंगा कि आरोप विपक्ष करता है, इस बात को मैं स्वीकार करता हूं, पर यदि आरोप तथ्यों के आधार पर, कागजों के साथ, अध्ययन के साथ, सबूतों के साथ यदि किया जाए तो उस आरोप को अपना एक वजूद होता है।
जी सही बात।
तो देवेंद्र फडणवीस जी ने जो भी आरोप किए उस सबूतों के आधार पर किए। महाराष्ट्र सरकार ने वे सबूतों के आधार के भी आरोप स्वीकार नहीं किए। मान करके चलो वाजे उनका दामाद है, यदि वाजे मुंह खोले तो शिवसेना के नेताओं की पूरे देश में फजीयत हो जाएगी, पूरी उनकी इज्जत की धज्जियां उड़ जाएगी। इस प्रकार से शिवसेना के नेता और समूचा तीनों दलों के नेता उसे बचाने का प्रयास कर रहे थे। यह हमने पूरे देश ने देखा। अब सवाल ये उठता है कि इसे बचाने का प्रयास करने के पीछे कारण क्या है?
कौन से ऐसे कारण है कि उसे वो बचाना चाह रहे थे, कौन सी ऐसी स्थिति है कि वाजे के मुंह से कौन से ऐसे नाम निकलने वाले थे कि वे नाम शिवसेना और महाराष्ट्र की सरकार को तकलीफ में ला सकते थे।
जी
ये कितना गंभीर है। आजादी के बाद देश में शायद ही ऐसा यकीनन पहले कभी हुआ होगा कि जो अधिकारी ये षड्यंत्र का प्रमुख हिस्सा है वही इस पूरी इसके जांच का अधिकारी था। और ये रखा किसने?
बिल्कुल बिल्कुल ठीक।
उद्धव सरकार ने रखा। अब स्कॉर्पियो जो जिलेटिन के द्वारा पाई गई वो भी ऐसे उद्योगपति के घर जो देश के अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा योगदान रखता
मैं तिवारी जी थोड़ा सा मैं आपके पास आ रहा हूं सर, बस अब बस थोड़ी देर में आ रहा हूं। हाँ बोलिए राम कदम जी,
नहीं, ये पूरा प्रवचन कर लेगा तो समय खत्म हो जाएगा ना।
था।
समय बहुत है और आपको भी पूरे प्रवचन का मौका मिलेगा। आज तो आपको ही सबसे ज्यादा बोलना है, सारे सवाल ही आपसे होने हैं। जरा उनको भूमिका तो बांधने दीजिए, फिर आप जवाब दीजिएगा, ठोक के जवाब दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और समय की समय की कमी होगी तो मैं दोषी हूं। बोलिए राम कदम जी।
तहे दिल से मैं आपका आभार व्यक्त करता हूं और साथ साथ मैं बताता हूं कि मोबाइल का सी डी आर रिपोर्ट, जो गाड़ी में जिलेटिन पाया जाता है वो गाड़ी वाजे चार महीने का उसका इस्तेमाल करते हैं। जिस गाड़ी से सारे लोग भाग जाते हैं वो इनोवा पुलिस के ही वर्कशॉप में मिलती है।
ये बहुत जगह,
जी
सोलह दिन के बाद मुंबई पुलिस को, महाराष्ट्र सरकार को नहीं मिलती, एन आई ए को चंद घंटों में मिलती है।
ठीक बात,
अचानक जो मेन अभियुक्त है वो उसकी मौत होती है।
उसकी हत्या हो जाती है।
महाराष्ट्र सरकार जल्दबाजी से कहती है कि ये खुदकुशी है। बाद में विपक्ष आवाज उठाता है, देवेंद्र फडणवीस जी मुखरता से अपनी बात को रखते हैं, तब जाकर के सत्ता पक्ष को कहना होता है कि हत्या है।
ठीक है राम कदम जी, ठीक है। आपने जो बातें अभी बताई हैं ये सारी बातें फैक्ट्स हैं।
सारे बिंदुओं को
आ, इसमें आपने जो बोला ये सब पब्लिक डोमेन के अंदर है, अखबारों में छप चुका है, TV की मीडिया की न्यूज रिपोर्ट्स में आ चुका है, तो इसमें ऐसी कोई बात नहीं है जो कि असत्य लगती हो जो आपने अभी बोली। मेरे पास भी इस पूरे केस की टाइमलाइन है, ये कमोबेश वही टाइमलाइन है जो भी आपको राम कदम बता रहे थे। अब बताइए किशोर तिवारी साहब, जिस जो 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 क्राइम हुआ उसका जांच अधिकारी उस क्राइम का मास्टरमाइंड निकला, ऐसा आरोप है। जो एक आई विटनेस था, एक आई विटनेस था, उसकी मौत हो जाती है।
हाँ ये तो आरोप ही है ना एन आई ए।
ये तो मामला क्या क्या घालमेल हो रहा है समझ में नहीं आ रहा।
अरे मेरी बात
बोलिए,
देखो सौरभ जी, दो बात एन आई ए ने पहले ही क्लियर कर दिया कि ये बीस जो छड़ियां रखी थी जिलेटिन की, उससे कोई स्फोट वोट नहीं होता, ये कोई दहशतवादी कार्रवाई नहीं थी। एक बात समझ लो, आपके साथ पी के जैन साहब क्लियर कर देंगे
उघडल्यावर पण
बोलने दीजिए। अच्छा बोलिए।
और पवार साहब को मालूम है ये ये कोई षड्यंत्र वगैरह नहीं था, ये एक शरारत थी और ये शरारत वाजे को फंसाने के लिए की गई, ये भी तथ्य आ रहे हैं।
हाँ
वाजे वाजे का को सेंसिटिव केसेस दिए थे, जैसे एक बड़ा पत्रकार है और उसकी केस की थी, वो अन्वय नाइक की केस भी कर रहे थे, टी आर पी स्कैम भी कर रहे थे, सारे बी जे पी के जो बी जे पी चलाते हैं वो बिल्डरों के खिलाफ भी भिड़ गए थे। अब मुझे बताओ, अब ये संजय वाजे को हटाने का टारगेट लेके इन्होंने काम किया और उसको हटा दिया। अभी कहता है कि ये इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ही इस षड्यंत्र का मास्टरमाइंड था। ये सबूत अभी कहीं मिले नहीं है कि ये सबूत तो ऐसे मिल रहे हैं कि जैसे सुशांत सिंह कांड के अंदर C B I, E D, N C B का सरकार को अस्थिर करने के लिए वापर किया, सरकार ने यूज किया, वैसा ही अभी एन आई ए को ला लिए है। अभी एन आई ए ने वाजे को नहीं और पूरे सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन टीम को ही इन्वेस्टिगेशन किया है।
जी
देखो, मैं राम कदम की इस बात से सहमत हूं कि ये दुनिया में भी ऐसी कोई केस नहीं होगी और ये भारत में भी पहले ही केस होगा कि एन आई ए ये प्रूव करने जा रहा है कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ही इस कांड का मास्टरमाइंड है।
जी जी
मुझे बताइए, वाजे के खिलाफ पहले भी आरोप लगे थे, सत्रह साल तक उसको सस्पेंड रखा गया, एक भी चीज प्रूव नहीं की गई। और और तो और देवेंद्र फडणवीस
अब एक सेकंड सर, अब आपने बोला तो मैं अब आपसे अब आपसे कुछ सवाल हैं और इतने सवाल हैं मुझे पता नहीं इस प्रोग्राम में आप सबके जवाब दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे।
साल के बाद सेना में लिया किसने?
आपने बिल्कुल ठीक कहा कि सचिन वाजे को सत्रह साल पहले भी एक आरोप में सस्पेंड किया गया था। क्या आरोप था? आरोपी की हत्या करने का, कस्टोडियल डेथ का। उसके बाद वो, एक सेकंड सर, सर एक सेकंड, एक अब सवाल की बारी है।
कस्टडी कस्टडी
उसके बाद उसने क्या किया सत्रह साल?
बोलिए।
वो शिवसेना आपकी पार्टी का मेंबर बन गया, सचिन वाजे शिवसेना का मेंबर बन गया, बिजनेस चलाया, और उसको पिछले साल आप लोगों लेके आए। क्यों लेके आए? ऐसे कौन से सुरखाब के पर लगे सचिन वाजे में? मुंबई पुलिस में और कोई अफसर नहीं है, सारे इंपॉर्टेंट केस सचिन वाजे डील करेगा। एक एक इंपॉर्टेंट केस पिछले आठ दस महीनों में जो है सब सचिन वाजे को दिए गए। सचिन वाजे हिरेन, मनसुख हिरेन को जानता था, यह बात क्यों छुपाई? यह बात जानते हुए सचिन वाजे को उस केस का इन्वेस्टिगेशन का चार्ज क्यों दिया गया? और अगर सब कुछ ठीक था तो केस से क्यों हटाया? आज सस्पेंड क्यों किया? वो इनोवा गाड़ी सचिन वाजे लेकर के निकलता है मुंबई पुलिस हेडक्वार्टर से, और जब वापस जाता है तो नंबर दूसरा नंबर प्लेट बदली है, और वो इनोवा गाड़ी में बैठकर वो जिलेटिन रखने वाला फरार हुआ।
आप आप आप
वो मुंबई पुलिस के हेडक्वार्टर में गाड़ी क्या कर रही थी? बोलिए बोलिए
आप अगर आप मुझे बोलने देंगे तो बोल लूंगा।
उनका काला हो चुका है, ये सारे लोग इन बातों का जवाब नहीं दे पाएंगे।
बोलिए बोलिए बोलिए।
अरे राम कदम मेरे को बोलना है ना,
हाँ
है इनकी
अरे राम
राम कदम जी एक मिनट,
मूर्खता है।
कदम बीच में बोल रहे देखिए।
एक राम कदम जी एक मिनट, राम कदम जी बोलने दीजिए इनको, इनको बोलने दीजिए, जरा पता लगे कि इस मामले का
सचिन वाजे इसका दामाद
अरे राम कदम, राम कदम तुम्हारा
क्या डिफेंस है शिवसेना के पास।
बात कर रहे हैं,
नाम राम कदम है
बोलिए किशोर, मेरा सवाल किशोर तिवारी से, राम कदम जी आज इनको बोलने दीजिए, पता
कर रहे हो, क्या समर्थन कर रहे हो आप?
और राम कदम दे रहे हैं।
लगे इस केस का बचाव क्या है इनके पास। बोलिए किशोर जी, मैं बाकी दोनों मेहमानों के पास भी बस थोड़ी देर में आ रहा हूं।
देखिए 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 दोनों पुलिस अफसर भी बताएंगे, शरारत करने वाले वाजे के खिलाफ शरारत कर रहे थे, इसमें मनसुख भाई हिरेन की जान चली गई और ये कोई भी षड्यंत्र करने वाले हैं, अब एन आई ए ने उनको पकड़ना चाहिए।
हाँ
मेरे सी एम का स्टैंड क्लियर है। और अब मैं बता रहा हूं, सचिन वाजे को हटाने की डिमांड बी जे पी ने की थी और काम चलने नहीं देगा ऐसा बोल के इन्होंने उनको हटाओ तो हमारा आपका सदन चलने देंगे, उस वजह से उसको हटाया गया।
ठीक है,
जैसे ही हटाया इन्होंने बोला अब उसको अरेस्ट करो। अरे मुझे बोलो, और ये तो दो दिन और सदन चलता तो बोलते उसे फांसी दो। अभी अभी उस पर आरोप पत्र एन आई ए ने लगाए
या तो आपको सत्य पता नहीं है
मैंने आपसे इतने सारे
और और
या तो सत्य छुपा रहे हैं।
सवाल किए, आपने एक का भी जवाब तो दिया नहीं अभी तक।
तो बहुत जानकारी है,
आठ बार
इतने सारे सवाल
फिर वो
विधानसभा का
मैंने आपसे पूछे अभी।
इनोवा में जिलेटिन लेके आया और
सदन, आठ बार
राम
लगा रहे
विधानसभा
कदम बोले एक मिनट, एक जवाब राम कदम
लगा।
बंद हुआ।
से, फिर जाते हैं अपने दूसरे मेहमानों के पास।
या फिर ये, ये ना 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 सौरभ जी, क्षमा चाहूंगा, या तो तिवारी जी का अध्ययन कमजोर है या अध्ययन होने के बाद वो अनजान बन रहे हैं।
बोलिए।
सदन आठ बार बंद रहा, पूरे महाराष्ट्र की बारह करोड़ जनता जवाब सुनना चाहती थी महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री से। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ना स्वयं सदन में आए, ना इस बात पर कोई निर्णय लिया, कोई फैसला लिया। ये समूचा देश जानता है। क्या कारण है वाजे की वकालत खुलेआम शिवसेना कर रही है या मुकेश अंबानी को दिन दहाड़े धमका के आने वाले दस महानगर पालिका में चुनाव होने जा रहे हैं उसके लिए चंदा वसूल करने का काम था, क्या था? ये हमारा सवाल नहीं है, ये देश की जनता का
देखो आरोप लगा रहे हैं,
चलिए, अच्छा ठीक है, राम कदम
सवाल है।
बहुत गंभीर
क्या
साहब और किशोर तिवारी जी, अब मैं दोनों मेहमान जो बाकी रह गए
आरोप है।
इन बातों के सवालों से, इन बातों के सवालों से आप चुप नहीं सकते।
उनके पास जा रहा हूं, वो उनके साथ नाइंसाफी लग रही है मुझे भी, मैं माफी चाहता हूं। जैन साहब और पवार साहब बहुत देर के बाद आपके पास आया। दरअसल मैं चाह रहा आपको राजनीतिक बातचीत में नहीं शामिल करना चाह रहा था, क्योंकि आप लोग फैक्ट्स पर बोलेंगे, आप लोग मुंबई पुलिस को समझते हैं, इसीलिए मेरा पहला सवाल जैन साहब आपसे है। आप समझ पा रहे हैं कि आखिर सचिन वाजे में ऐसी क्या खासियत है कि वो जो जिस क्राइम का उस पर आरोप है वो उसी का इन्वेस्टिगेशन का चार्ज उसको मिल गया और अब बड़े बड़े लोग उसको डिफेंड करते आ रहे हैं अभी तक? जैन साहब।
देखिए, सचिन वाजे की हिस्ट्री जो है वो बड़ी क्लियर है। लास्ट जो कस्टोडियल डेथ की केस थी उसके बाद सस्पेंशन हुई, सस्पेंशन में उसने रिजाइन करने की कोशिश की, रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं हुआ, तो वो टेक्निकली पुलिस सेवा में ही है। उसी दौरान में उन्होंने एक पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन की, शिवसेना, और उसके एक्टिव सदस्य रहे, उसके एक्टिव काम करते रहे। उसके बाद में दो हज़ार सत्रह या दो हज़ार अठारह में उनके खिलाफ में फिर एक एक्सटॉर्शन का केस दाखिल हुआ। अब ऐसे व्यक्ति को दो हज़ार बीस में स्पेशली रीइंस्टेट करके फिर उनको क्राइम ब्रांच में पोस्ट किया जाए, फिर सी आई यू नाम की जो हमारा घटक है उसमें पोस्ट किया जाए और फिर सारे इंपॉर्टेंट केसेस उनको दे दिए जाएं, तो इसके पीछे पॉलिटिकल will के अलावा दूसरा कोई कारण नहीं हो सकता। कोई भी अधिकारी जो अपने जो अपने सॉल्ट के लिए सच्चा है, जो तो वो वो अधिकारी इस तरह का निर्णय नहीं लेगा। ये जरूर कहीं ना कहीं पॉलिटिकल will का प्रश्न है। और सारे इंपॉर्टेंट केस उनको दिए जाने के बाद ये केस में क्या हुआ कि वो सबसे पहले अधिकारी थे जो घटनास्थल पे पहुंचने वालों में थे और ये केस भी उनको सौंप दिया गया। उस अधिकारी ने कभी ये नहीं बताया कि वो मनसुख हिरेन को जानता है, उसने ये नहीं बताया कि ये गाड़ी वो चार महीने यूज करता रहा, उसने ये नहीं बताया कि उसके संबंध क्या थे मनसुख हिरेन के साथ। तो ये सारी चीजें जो थी वहां से संशय पैदा होना शुरू हुआ और ये सारी इंफॉर्मेशन किसी भी तरह से विरोधी पक्ष नेता को पता चली, उन्होंने ये बातें हाउस में उठाई, उसके ऊपर भी कार्रवाई नहीं हुई। जो बाद में जांच ट्रांसफर की गई ए सी पी के पास, उसकी टीम में भी सचिन वाज़े को रखा गया।
हम्म
तो अनफॉर्चुनेटली कुछ घटनाक्रम ऐसा हुआ और कुछ ऐसे तथ्य सामने आते चले गए कि जब उसको क्राइम ब्रांच से हटाना जो था वो सरकार के लिए जरूरी हो गया, क्योंकि सारे प्रश्न जो थे वो मुख्यमंत्री महोदय से पूछे जा रहे थे।
बिल्कुल।
और अब तो सब चीजें क्लियर हो गई हैं। एन आई ए ने वो गाड़ी भी जब्त कर दी जिस गाड़ी में बैठ के स्कॉर्पियो के ड्राइवर को वहां से उठाया गया और वहां से उसको रिमूव किया गया। तो अब तो सारी चीजें क्लियर हो गई। अब इसके पीछे सिर्फ इसके पीछे गुत्थी
नहीं, इतनी चीजें हैं सर, तभी तो मैं कह रहा हूं कि ऐसा केस तो मैंने कभी देखा ही नहीं, सुना ही नहीं। आप लोगों का बहुत अनुभव है, मैं भी लगभग दो दशक होने आए इस, इस प्रोफेशन से जुड़ा हूं, ऐसा वाकया कहीं देखा नहीं, सुना नहीं।
हमारा भी नहीं है इस तरह का केस, इस तरह के केस का हमारा अनुभव।
पवार साहब, इसके अलावा दो तीन फैक्ट्स मैं और बता दूं पवार साहब। एक मार्च को इस केस से हटाया जाता है सचिन वाज़े को, और दो मार्च को जिस इमारत में, जिस बिल्डिंग में वो रहता है, उसकी सी सी टी वी फुटेज का डी वी आर जो होता है, डेटा, वो कुछ पुलिस वाले आकर के ले जाते हैं और वो पता नहीं कहां है, कौन पुलिस वाला ले गया पता नहीं, कौन जाता था आ, उसके घर में उससे मिलने के लिए, किसी कोई तो जाता था जिसको छिपाना था। वो जिस दुकान से नंबर प्लेट बदलवाने गया, उस दुकानदार का बयान है हमारे पास, मैं इस प्रोग्राम में सुना सकता हूं। वो दुकानदार कह रहा है सचिन वाज़े आता था मेरे पास और आया था, उसने नंबर प्लेट बनवाई थी मेरे से, फर्जी नंबर प्लेट बनवाई और पु, सरकारी पुलिस की इनोवा पे लगाई और उसे लेके घूमता रहा। पवार साहब।
जी, ये फर्जी नंबर प्लेट बनाना वगैरह ये तो पुलिस में चलता है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि यूज़ करना होता है तो आइडेंटिटी छिपाने के लिए, लेकिन जब तुम करते हो तो जिससे ये नंबर प्लेट लेते हो उसकी सेफ्टी आपको पहले देखना चाहिए, उसको राइटिंग में देना चाहिए कि हमको ये इस काम के लिए चाहिए, ताकि कल कोई भी उसको पूछे तो वो बता सकता है। अभी ये सारा जो घटनाक्रम है ये यही बता रहा है कि ये एक पूरा कॉन्स्पिरेसी का पार्ट था। शुरुआत पहले चार महीना मनसुख हिरेन की गाड़ी वजह साहब यूज़ कर रहे हैं, चार महीने के बाद में गाड़ी वापस कर देते पाँच फरवरी को। उसके बाद में सेम गाड़ी चोरी की कंप्लेंट दी जाती है और बाद में गाड़ी जिलेटिन के साथ में मुकेश अंबानी के घर के बाहर पाई जाती है, इसमें इनोवा गाड़ी भी है। अभी ये दोनों गाड़ी पुलिस के कब्जे में थी, यूज़ हो रही थी। ये यदि इनको मालूम था तो पहले दिन ही इन्होंने बताना चाहिए था कि ये हम लोगों ने फलाने फलाने काम के लिए गाड़ी रखा था।
बिल्कुल बिल्कुल।
जब बताया नहीं आपने, और जब सवाल के ऊपर सवाल, सवाल के ऊपर सवाल आ रहे, तब आप डिफेंड करते जा रहे, डिफेंड करते जा रहे, और एक समय ऐसा आ गया कि जब आपका डिफेंस पूरा खत्म हो गया और जब एन आई ए को केस देने का सामने आया तब मालूम हो गया कि अभी आप इसको डिफेंड नहीं कर सकते और कोई ऑप्शन नहीं था, इसलिए सचिन वाजे को हटाना पड़ा। सचिन वाजे को मूलतः जैन साहब ने जो बोला उसको सर्विस में लिया क्यों लिया, तो ऐसे इंपॉर्टेंट पोजीशन पर क्यों दिया जिसके पीछे सारी प्रॉब्लम्स लगी है, वो आदमी को कोई भी साइड में रखा जाता है, इंपॉर्टेंट काम नहीं दिया जाता है। कोई भी पुलिस अधिकारी पुलिस अधिकारी अपने नाम से नहीं जाना जाता है, वो जो वर्दी पहनता है उसके वजह से वो काम करता है और वो काम की वजह से वो जाना जाता है।
सही बात।
इसके लिए कोई भी पुलिस अधिकारी सचिन वाजे बन सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन सचिन वाजे ही क्यों, तो इसका जवाब तो सबको देना पड़ेगा।
अब इसका जवाब तो किशोर तिवारी जी दे सकते हैं। तिवारी साहब, ये तो दो बहुत respected retired I P S officer बोल रहे थे, उनकी बात आपने सुनी। एक ही सवाल है सबका, सचिन वाजे ठाकरे सरकार के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है?
सौरभ जी ये क्या जवाब देंगे? सचिन वाजे जी उनका
एक बार कोशिश तो करने दीजिए राम कदम जी, एक बार इनको कोशिश करने दीजिए। बोलिए तिवारी जी, बोलिए बोलिए तिवारी जी।
और उनका दामाद है
अरे मैं कोशिश नहीं, चुस्त दुरुस्त जवाब दूंगा।
शिवसेना
हाँ बोलिए तिवारी जी, आप बोलिए।
अरे ये अरे जरा कुछ तो करो।
तिवारी जी बोलिए। राम कदम साहब एक इनके बाद बोल लीजिएगा। तिवारी जी बोलिए।
अरे राम कदम साहब, आपका कुछ जमेगा नहीं।
समर्थन में की मौत हो गई है।
राम कदम साहब, आप थोड़ा थोड़ा संभाल लो अपने आप को।
लोगों को रोजगार देने वाले उद्योगपति के निवास के बाहर उन्होंने
अरे भाई, अरे अर्णब गोस्वामी को पकड़ा तभी तो इन्होंने बोला।
अच्छा राम कदम जी, कदम साहब, कदम साहब, कदम साहब, एक तो आप दोनों एक तो आप दोनों जो है वीडियो लिंक पर है ना, आप लोग Internet लिंक से हैं तो आपकी आवाज वैसे ही बहुत साफ नहीं आ रही है।
अरे अर्णब गोस्वामी को पकड़ा उसी दिन बोला कि हम उसको अंदर डालेंगे।
अगर एक दूसरे के बीच में बोलेंगे तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा।
अरे
राम कदम साहब, आप इनका जवाब सुन लीजिए फिर बोल लीजिएगा।
सौरभ जरा कर लो ना बेटा।
किशोर तिवारी जी बोले, बोलिए किशोर जी।
देखिए, मैं पवार साहब और पी के जैन साहब का बहुत आदर करता हूं, लेकिन एक बात मैं बता देता हूं कि जो मनसुख भाई का वकील कह रहा था कि उसको मनसुख भाई ने बताया कि वाजे मेरा दोस्त है और इस किरकिरी से वो बचाना चाहता है, लेकिन उसको पुलिस वाले और मीडिया वालों ने इतना प्रताड़ित किया कि वो परेशान था।
हम्म
अब ये एक बात है। दूसरा, अब एन आई ए ने जब गुनाह दाखिल ही कर दिया है,
अच्छा, आपके आपको क्या लगता है मनसुख हिरेन की हत्या हुई है या आत्महत्या है, ये बताइए।
मुझे तो लगता है जिनको सचिन वाजे को फंसाना था उन्होंने मनसुख का भाई हिरेन की हत्या की है और हमारा ए टी एस भी जांच कर रहा है और दूध का दूध और पानी का पानी आ जाएगा।
तिवारी जी किस लिमिट तक जाएंगे?
कोई भी अफसर अगर गुनाहगार है तो उसको सजा मिलनी चाहिए, ये हमारा स्टैंड है। लेकिन ये गुजरात पैटर्न यहाँ नहीं चलेगा, ये भी हमारा आ, कहना है। आप मेरी बात समझ लो।
चलिए अच्छा ठीक है, अब मैं आपकी बात का जवाब मिलूं। राम कदम जी जवाब दीजिए।
ये, ये
इसको गुजरात पैटर्न बता रहे हैं, इनके भोले भाले अफसर को फंसा रही है ना ये।
देखिएगा, ये इतनी बड़ी लोकतंत्र का ये मजाक उड़ा रहे हैं। जब सारे सबूत देश के सामने,
अरे मजाक उड़ाने का ठेका आपको है,
आप, आप
अब उनको बोलने दीजिए किशोर
मजाक
शांत रहे, आप,
साहब, अब उनको बोलने दीजिए
आप उड़ाते हैं।
आप
प्लीज। बोलिए राम कदम जी।
अरे प्रजातंत्र को खत्म कर दिया आपने।
लीजिए, आपका ब्लड प्रेशर कम कर
ये पहले अपना शब्द वापस लो, अपना पहले
एक मिनट
आप सुन लीजिए, आप शांत
शब्द वापस लो।
किशोर तिवारी जी, देखिए आपके बीच में वो बोल रहे थे, मैंने उनको बोला आप वो ना बोले, अब आप भी ऐसा मत कीजिए,
तो बोलिए, लोग
लोकतंत्र
आप भी ऐसा मत कीजिए, सुन लीजिए उनको, आप उनको सुन लीजिए फिर आप पूरा बोलिएगा।
आप, आपका कॉपीराइट है, आप बोलिए लोकतंत्र का मजाक आपका कॉपीराइट है,
आप बोलिए कदम साहब, कदम जी बोलिए।
शांत।
आप बोलिए ना।
हाँ आप आप बोलने देंगे तो बोलेंगे ना, बोलने तो दीजिए उन्हें, बोलिए।
तिवारी जी, तिवारी जी व्यक्ति विशेष की
अरे ये ये एक ही टेप बजाते हैं,
अब वो टेप तो
पर
ये एक ही टेप बजाते हैं, कोई नया तो बताए।
आपका भी दुनिया सुन रही है, इनका भी सुन रही है, वो दुनिया को तय करने दीजिए, उनको तो सुनने तो दीजिए लोगों को भी।
आपके दल का और आपकी सरकार का मुंह काला समूचे देश के सामने हो गया है। जब जो आरोपी है वो स्वयं कबूल कर रहा है, वह एक षड्यंत्र का हिस्सा है, उसके बाद कौन सा काला मुंह लेकर आप कह रहे हो और उसका समर्थन कर रहे हो?
सरकार की नहीं है, आप ऐसा मत करो, आप विपक्ष में रहोगे के बाद घर बैठोगे। हमारी सरकार नहीं गिरती, हमारी सरकार
उसका समर्थन करना ये दर्शाता है और सुनिश्चित करता है कि आप
आप एन आई ए ले आओ, सी बी आई ले आओ, ई डी ले आओ, एन सी बी ले आओ, आप हमें गिरा नहीं सकते, आप हमें गिरा नहीं सकते।
और आपके बने अक्षर के ऊपर है। तिवारी जी शांति है, मेरी है, आप क्यों बोल रहे हो?
तिवारी साहब, तिवारी साहब, तिवारी साहब, इससे इससे क्या हासिल
आप
गिराने के लिए कर रहे, ये बात जग जाहिर हो गई है।
हो रहा है? ना आपकी बात समझ में आ रही है ना उनकी समझ में आ रही है। प्लीज ऐसा ना
आप सरकार
तिवारी
कीजिए, ऐसा मत कीजिए,
गिरा रहे हो।
जी
बाकी लोग भी वेट कर रहे हैं।
आप एक आप एक को म्यूट करिए ना, म्यूट करिए।
कदम साहब, आप थोड़ा सा अपने थोड़ा सा सिस्टम के नजदीक आकर के बोल सकते हैं क्या? आपकी आवाज ब्रेक हो जाती है।
जी जी सौरभ जी, केवल मात्र मैं इतना ही कहना चाह रहा
जी
अरे उनकी आवाज तो अभी भी कहाँ ऐसे ही रहेगी,
हूं, आरोपी स्वयं कबूल कर रहा है,
हम्म
झूठ बोलने में लड़खड़ाती है।
आरोपी के कबूल करना शिवसेना उसका समर्थन कैसे कर सकती है? क्या शिवसेना ने सब कुछ छोड़ दिया? सारे उनके विचारों को तिलांजलि दे दी?
अरे मत्ता का ठेका तुम्हारे पास है ना।
आप किसका समर्थन स्पष्ट रूप से यह बात सामने आती है कि यदि इतने सारे सबूतों के बाद शिवसेना उसका समर्थन करे तो जरूर कुछ ना कुछ शिवसेना के बड़े नेता वाजे के साथ शामिल है और
देखो राम कदम की हत्या कर रहे हो और तुम सचिन वाजे को फंसा रहे हो।
वो तो
शिवसेना का मुंह पूरी तरह से काला हो चुका है।
अरे
ये बात तो अभी रिटायर्ड ऑफिसर
देश के
अरे अरे कुछ भी निकलेगा।
जैन साहब भी कह रहे थे कि ऐसी ऐसे काम बिना बिना उस उनके ऊपर किसी राजनेता का हाथ हुए, कोई पॉलिटिकल will के ये हो नहीं सकता। सारे इंपॉर्टेंट केस एक ही आदमी के पास जाते हैं और एंड आखिर तक जब तक ये सबूत सामने नहीं आने लगे तब तक हर कोई उन्हें डिफेंड करता है। मुख्यमंत्री ने तो यहां तक कहा था, उद्धव ठाकरे साहब ने, जिस दिन इनको केस से हटाया उस दिन उन्होंने कहा कि हम हर दोषी को पकड़ेंगे, किसी को बख्शेंगे नहीं, लेकिन सचिन वाजे को टारगेट मत करो, वो ओसामा बिन लादेन नहीं है। हम भी नहीं कह रहे कि वो ओसामा बिन लादेन है, लेकिन उस व्यक्ति के ऊपर आरोप कितना गंभीर है ये भी तो देखिए। और आज वो व्यक्ति गिरफ्तार हो गया और रिमांड पुलिस नहीं देती, अदालत देती है। सर
अरे अगर एन आई ए मांगेगी तो आ, आ, रिमांड दे दिया, अब रिमांड के बाद भी तो कुछ तथ्य लाओ। अरे कुछ नहीं है, एन आई ए भी हाथ हिला के जाएगी। केवल इनको ये बताना है कि जिसने अर्नब गोस्वामी को अरेस्ट किया उसको हमने अरेस्ट कर लिया, जिसने तो अर्नब गोस्वामी को अरेस्ट किया हमने अरेस्ट कर लिया।
अभी वेट कर, वेट करिए तिवारी, वेट करिए, बारह दिन बाकी है अभी, बारह दिन बाकी है अभी।
अरे ये ये लोग बदले की राजनीति कर रहे हैं, सरकार गिराने के लिए कर रहे हैं।
अरे तो जो वो विस्फोटक किसने रखा?
सौरभ जी, ये सब फर्जीवाड़ा है।
वो विस्फोटक क्या बी जे पी वाले रख के आए थे वहां पे? वो किसने रखा था? वो जिलेटिन किसने रखा था?
अरे ये तो
अभी आप कह रहे हैं वो अभी आप कह रहे हैं वो बम नहीं था। अरे तो क्या बम रखते तब आप सीरियसली लेते इसको? वो जिलेटिन से बम बना के कोई रखता तब आप मानते कि भाई गुनाह हो गया?
अरे भाई ये
आप क्या बोल रहे हैं?
अरे भाई बी जे पी वालों की साजिश है, वाजे को फंसाने के लिए साजिश की।
बी जे पी वालों की साजिश है ये। अच्छा, इस मैं आपके इस आरोप पर हमारे दोनों बाकी मेहमानों की राय ले लेता हूं जी।
वाजे
इनको इनका कहना है साजिश है।
ले लो।
जैन साहब, इसमें आपको साजिश किसकी लगती है और कौन विक्टिम लगता है?
तो साजिश है, इसके बारे में किसके मन में शंका है? साजिश अब ये बोल रहे हैं बी जे पी वालों ने करी। मेरा ये बोलना है कि अब तो बहुत सारे सबूत जो है वो एन आई ए के कब्जे में है, यही सबूत ए टी एस के पास भी हैं, तो इसमें साजिश तो वजह से शुरू होती है। अब वहां से शुरू होके वो कहां तक पहुंचेगी यही देखने का आ, मुद्दा रहेगा कि ये अब ये जांच कहां कहां तक पहुंचती है। इसको देखिए तिवारी जी और कदम साहब, इसको राजनीतिक रंग देने की जरूरत नहीं है। ये बहुत गंभीर मामला है कि एक पुलिस अधिकारी की हिम्मत ऐसी हो गई कि एक गाड़ी जो वो खुद यूज करता था वही गाड़ी उसने स्फोटक रखने के लिए यूज करी और फिर वो स्फोटक रख के खुद ही उसका इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर बन गया। अब जांच उस तक पहुंच गई है, अब आगे पहुंचने वाली है। फिर वो Facebook के ऊपर अपना पोस्ट डालता है कि मैं अभी दुनिया से जाने का वक्त आ गया, एक इमोशनल अपील जैसा करता है। तो वो अधिकारी जो सोलह साल तक डिपार्टमेंट से बाहर था, जिसके जो सोर्सेज थे वो ड्राई हो चुके थे, उस व्यक्ति को ऐसी इंपॉर्टेंट पोस्ट पे लाके सारे केसेस दे देना, ये किस बात की तरफ इशारा करता है? चलिए, मेरा ये कहना है कि आपने दिया उसको, अब वो व्यक्ति अपनी करनी में फंस गया, लेकिन वो कहां कहां, ये इतना बड़ा काम जो है वो एक उस लेवल का अधिकारी अपने बूते पे नहीं कर सकता। मेरा ये पैंतीस साल का अनुभव बताता है। उसके पीछे जरूर किसी का वर्द हस्त है, वो हस्त किसका है वो ढूंढना एन आई ए का काम है। एन आई ए की जांच अभी शुरू हुई है, अभी तो बारह दिन उनके पास में है, तो अभी देखिए कहां जांच कहां पहुंचती है हमारे।
इतना ही नहीं सर, मनसुख हिरेन की जो पत्नी है उन्होंने उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है कि सचिन वाजे मनसुख हिरेन के ऊपर यह दबाव बना रहा था कि तुम इस मामले में अपना गुनाह स्वीकार करके जेल चले जाओ, कुछ दिनों में मामला ठंडा हो जाएगा, तुम बेल पर बाहर आ जाना।
अरेस्ट हो जाओ, अरेस्ट हो जाओ, दो दिन के बाद में छुड़वा दूंगा।
मनसुख हिरेन ने ऐसा करने से इनकार कर दिया और उसके चार दिन के बाद उनकी मौत हो गई, उनकी हत्या कर दी गई। ये क्या बताता है? अच्छा, एक सवाल और है पवार साहब, अब ये केस देखिए, ये केस पहले सी आई यू देख रही थी, फिर इस केस को ए टी एस को दिया गया और अब एन आई ए के पास है।
देखिए मनसुख हिरेन, मनसुख हिरेन जो है,
लेकिन मुंबई पुलिस की सी आई यू और ए टी एस दोनों मिलके यह नहीं पता लगा पाए कि वो जो इनोवा गाड़ी ढूंढ रहे हैं जिसमें बैठकर वो व्यक्ति फरार हुआ जो विस्फोटक रखने गया था, वो है कहां?
और एन आई ए आती है और सेम डे एन आई ए को पता चल जाता है कि ये तो जहां बैठकर जांच कर रहे हैं उसके पीछे खड़ी है, मुंबई पुलिस के हेडक्वार्टर में खड़ी है वो गाड़ी, और ये सी आई यू और ए टी एस को नहीं पता चला। ये मुमकिन है क्या पवार साहब?
नहीं नहीं, मुमकिन का कोई सवाल ही नहीं है। गाड़ी, इनोवा गाड़ी वहां थी क्या नहीं थी ये बात छोड़ दीजिए। ये गाड़ी दुनिया के कोई भी कॉर्नर में होती तो मुंबई पुलिस इतनी सक्षम है कि इसको पाताल में होती तो भी ढूंढ के लाती थी।
बिल्कुल
जब इनके पीछे गाड़ी पड़ी है तो क्यों नहीं मिली इनको? इसका इसका जवाब इतना स्पष्ट है, उसके लिए कोई आके जवाब देने का जरूरत नहीं है। और ये सारी बात इतनी क्लियर है, क्यों इसमें अभी डिफेंड करना है, क्यों अपने को हर एक को एक्सपोज करना है? मत करो एक्सपोज, क्योंकि जितने ज़्यादा बात करोगे उतने ज़्यादा एक्सपोज होगे। सीधी बात है कि मनसुख हिरेन का लास्ट लोकेशन जो मिला है वो गावड़े करके आदमी है, उसके घर के उसके जमीन के ऊपर मिला है।
जी।
अभी तुमको कितने लिंक चाहिए, कितने अच्छा पुरावा जो जमा होता है ये एक्चुअली इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को मिलता है। अपोजिशन को इतने एविडेंस मिल गए, ये कैसे मिले? ये सच्चाई है, फैक्ट है, इसके लिए मिले। यहाँ पर तो कम से कम आप समझ जाइए कि इसके आगे आप चलने वाला नहीं है। आप A T S, N I A, N I A का नाम लेके भारत सरकार इसमें आ गई है, इसका डिफेंस लेके कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि कल तो कोर्ट भी फिर भारत सरकार के कब्जे में आ जाएंगे और फिर तो दुनिया में, भारत में न्याय चीज रह ही नहीं जाएगी।
नहीं नहीं, और पवार साहब एक और बड़ी बात
तो इसलिए
ये तो आ गए।
यह है कि चाहे वो देवेंद्र फडणवीस ने जो भी आरोप लगाए हो, चाहे वो सी डी आर दिखा रहे हो या कोई स्टेटमेंट दिखा रहे हो, वो बताते हो कि बात होती थी मनसुख हिरेन की और आ, आ, sachin waze की, सारी बातें, इसको किसने डिनाई किया?
ये सारे मत कीजिए। आज आज ना एक मिनट एक मिनट।
क्या मैं आ रहा हूं आप ही के पास, आप तिवारी जी, क्या मुंबई पुलिस ने, शिवसेना ने, एन सी पी ने, किसी ने उन सबूतों को गलत बताया? किसी ने यह कहा कि नहीं आप जो बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं, उसको सच मान के आपने केस से हटाया sachin waze को ना? तिवारी जी
नहीं नहीं, sachin waze को तो पॉलिटिकल प्रेशर में हटाया, लेकिन जो बी जे पी बोल रही है, इन्होंने तो इनके वक्त गुंडों को मिनिस्टर बनाया था मुन्ना यादव सरीके।
के बाद।
ये बात मत करे, ये ये गुंडों को शह देते थे। अभी हमने वाजे को इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर बनाया और वो सब्जेक्ट टू प्रूफ होता है। इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर कोई जजमेंट थोड़ी देता है। और मैं पवार साहब का रिस्पेक्ट करता हूं, अगर ये सब कुछ विटनेस है और ये प्रूफ है तो sachin waze अगर शामिल है तो एक बार बी जे पी के प्रवक्ता ये बात कर ले कि गुनाहगारों को कोई भी पार्टी शय नहीं देगी, वो माफिया राज को चलने नहीं देगी, तो मैं भी कबूल करूंगा। आप कह रहे यहाँ से खंडी निकालते, वहां से खंडी निकालते, अरे खंडी निकालते गुनाहगारों को मिनिस्टर का समझ लीजिए।
चलिए, तो आप पहले ये बताइए कि आपकी पार्टी, इसका मतलब आपकी पार्टी सचिन वाजे को शह दे रही थी, आप इनसे कह रहे हैं कि ये कसम खाएं कि ये नहीं करेंगे, इसका मतलब आप ये स्वीकार कर रहे हैं कि आपकी पार्टी फिलहाल sachin waze को शह दे रही थी।
देखिए, जो भी मेरिट पे होगा वो मेरिट पे डिसाइड होगा।
भाई मेरिट बताइए तो, मैं तो आपसे सचिन वाज़े का मेरिट पूछ रहा हूं ना।
उसके पहले सचिन आरोप,
एक आदमी सत्रह साल से ड्यूटी में नहीं है, सत्रह साल से वो पुलिस की वर्दी नहीं पहना है, उसको दस महीने पहले लेके आते हैं, सारे सारे इंपॉर्टेंट केसेस उसको दे देते हैं। टेरर का केस वो करेगा, करप्शन का केस वो करेगा, फिल्म इंडस्ट्री का केस वो जांच करेगा, मीडिया का केस वो जांच करेगा, टी आर पी का केस वो जांच करेगा। क्यों?
सौरभ यही तो बात है, सचिन वाज़े ये सब कर रहा था, इसकी जो दुखता था उनके डिपार्टमेंट में, उन्हें नहीं सब डिटेल रिलीज किए हैं। और मैं बता रहा हूं आपके चैनल पर, वही लोगों ने सचिन वाज़े को फंसाया है और वही लोगों ने मनसुख भाई को मार के फेंका है। सचिन वाज़े तो मोहरा है, अभी इनके
तिवारी साहब इनडिफेंसिबल को
चलिए ठीक है, अब मैं
पुलिस में जो
डिफेंड मत करिए।
अब आपकी इस आपके इस
बेईमान है वो पकड़ी है।
तिवारी साहब इनडिफेंसिबल को डिफेंड मत करिए आप।
इस डिफेंस पर कुछ कहने के लिए बचा नहीं है। राम कदम, इनका बार बार यही कहना है कि वो बड़े हाई प्रोफाइल केसेस की जांच कर रहे थे, इसीलिए उनको टारगेट किया जा रहा है।
ये देखिएगा, ये देश के सामने छुपा नहीं है कि सचिन वाज़े के पास जरूर ऐसा कुछ ना कुछ राज है जो राज शिवसेना को बहुत बड़ी तकलीफ में और महाराष्ट्र के तीन दलों की सरकार को बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न कर सकता है।
अरे आपके पास सब इंफॉर्मेशन आती है, आप नहीं कर दो।
और वही कारण है कि इनकी मजबूरी है वाजे का समर्थन कर।
अरे आपके पास तो सब इंफॉर्मेशन आती है, आप तो लोया की मारा वो भी बता दो।
अरे शांत रहिए आप, शांत रहिए आप, आपके बारे में हम आ, आप हम शांत है, शांत रहिए, सुनने का साहस रखिए आप।
अरे जस्टिस लोया को ने मारा वो भी बता दो। अरे जस्टिस लोया के हत्यारे
बोलिए आप, बोलिए कदम साहब। तिवारी साहब ये गलत बात है, तिवारी साहब गलत बात है, मेरे पास अभी समय है, मैं आपके पास दोबारा भी आ सकता हूं, बोलने दीजिए, लेकिन बोलिए कदम साहब।
सौरभ जी, एक ऐसा दुर्भाग्य है कि किसका समर्थन शिवसेना कर रही है। एक इंसान को मार दिया, उसकी विधवा पत्नी रो रो करके सरकार के पास, महाराष्ट्र सरकार के पास, इनके मुख्यमंत्री के पास गुहार लगा रही है, मेरे पति का हत्यारा वाजे है, उसे गिरफ्तार करो। और वही मुख्यमंत्री विधानसभा सदन में आकर के वाजे करते हैं।
अरे मनसुख भाई को न्याय देंगे, मनसुख भाई को न्याय देंगे और हत्यारे पकड़ेंगे।
अरे भाई साहब शांति रख, शांति आप शांति बरतेंगे भाई साहब। इतना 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 ब्लड प्रेशर बढ़ा के कोई मतलब नहीं, शांति बरते आप। आपको पता नहीं चल रहा आप किसका समर्थन करने जा रहे हो। ऐसा व्यक्ति जो करोड़ों लोगों को रोजगार देता है, उसके घर के निवास के बाहर आप जिलेटिन की जो विस्फोटक रखे थे, क्या उसको डरा धमका करके चंदा वसूल करना था आपको?
वो विस्फोटक है। अरे जिलेटिन के सीट से कौन विस्फोट होता है?
एक्सटॉर्शन करना था? क्या करना था? क्या करना था आपको? देश सवाल पूछना चाहता है, इसके लिए शांति से मेरी बातें आप सुने।
हाँ, देश नहीं।
महत्वपूर्ण
अरे भाई, हम गरीबों की, लाखों करोड़ों गरीबों की जिंदगी देते हैं।
तिवारी जी, अपने आयु का ख्याल रखिए। तिवारी जी, आप कम से कम अपने आयु का ख्याल रखिए।
आपकी सरकार अंबानी अडानी के लिए चलती है, की सरकार अंबानी अडानी के लिए चलती है, परिवार के लिए सरकार चलती है।
तिवारी जी इतने हाइपर होने से पहले अपने आयु का तो ख्याल रखिए। हम हम कुछ और बातें कह रहे हैं, उन बातों का
आप अंबानी अडानी के लिए जीते हो,
अरे कदम साहब अपनी बात आप जल्दी अपनी बात कंप्लीट कीजिए, फिर मैं एक एक कमेंट और लूंगा।
पता नहीं है तो फिर तो क्यों हिस्सा लेते हो?
हाँ तिवारी साहब, एक तिवारी जी प्लीज प्लीज कदम साहब शॉर्ट में कंप्लीट कीजिए।
सौरभ साहब, शिवसेना के प्रवक्ता के पास सवाल का जवाब नहीं है तो हिस्सा क्यों लेते डिबेट में?
अरे अडानी के,
हमारा तो केवल मात्र इतना ही सवाल है, इतने सारे सबूत मीडिया दे रहा है,
हम्म
अरे मैंने अंबानी अडानी के लिए आप
देवेंद्र फडणवीस जी दे रहे हैं, सारे लोग दे रहे हैं, उसके बावजूद भी वाजे का समर्थन कैसे हो सकता है? ये तो जांच एजेंसी तय करेगी। वो स्वयं कबूल कर रहा है कि मैं षड्यंत्र का हिस्सा हूं, पर शिवसेना कह रही है नहीं नहीं तू षड्यंत्र का हिस्सा नहीं है।
ये गलत बात
क्या दर्शाता है ये?
अरे ठीक है, अब देखिए उनको तो अपनी सरकार को डिफेंड करना ही है।
दर्शाता है।
मैं तो तारीफ करता हूं, कम से कम किशोर तिवारी जी ने खतरे का काम मोल तो लिया कि ऐसे मामले में भी वो बचाव करने आए हैं अपनी पार्टी और सरकार का। लेकिन एक एक सवाल मेरे मन में है और वो सवाल व्यूअर्स के मन में भी जरूर होगा कि अगर ये वाकई सचिन वाजे था जिसने ये सारा षड्यंत्र रचा जैन साहब, और मुकेश अंबानी के घर के बाहर उनको डराने के धमकाने के लिए एक वो गाड़ी वहां पे खड़ी कर दी, हासिल क्या करना चाहता था, कोई मोटिव क्या हो सकता है इसका?
मैं इसका क्या मजाक।
अब ये मोटिव तो एन आई ए जांच करेगी। देखिए, मोटिव ही की जांच कर रही है अभी एन आई ए। अब उसमें जो बेसिक प्लेयर था वो तो मिल गया उनको, आगे वाला प्लेयर कौन कौन है इसके अंदर, किस किस का हाथ है, वो कोई अधिकारी है या कोई पॉलिटिकल लीडरशिप है, वो सारी चीजों की जांच एन आई ए करेगी। ए टी एस ऑलरेडी उसके मर्डर की जांच कर रही है मनसुख हिरेन की, तो ये अब जांच कहीं ना कहीं पहुंचेगी जरूर। अब थोड़ा इंतजार करिए उसके लिए, ये बहुत अर्ली है मेरे लिए। सिर्फ ये अटकल लगाना, अंदाज लगाना होगा कि उसका क्या मोटिव हो सकता है। मेरे सामने एक दो मोटिव दिख रहे हैं, लेकिन मैं बोलना नहीं चाहूंगा क्योंकि एन आई ए को जांच करके कोई तथ्य सामने लाने का समय दीजिए उनको।
मैं पूछ लेता हूं आपसे, क्योंकि जो कयास लगाए जा रहे हैं, क्या ये उगाही का, एक्सटॉर्शन का कोई रैकेट निकल सकता है?
देखिए, उगाही एक उसका मुद्दा हो सकता है। दूसरा है कि मुकेश अंबानी को सामने लाके टेबल पे बिठाया जाए, उससे कुछ उगाही ना हो तो किसी और तरह की हेल्प मांगी जाए, तो ये भी उसके अंदर एक मुद्दा हो सकता है।
हम्म जी
बेसिकली तो ये दो ही मुद्दे हैं जो सामने दिखाई देते हैं।
ठीक है। पवार साहब, पवार साहब अगर आपके आपके अनुभव से जाने तो कोई भी
आज एक कहीं दूसरे किसी वक्ता।
जी
पुलिस वाला ऐसा काम क्यों करेगा? अगर किया सचिन वाजे ने, मैं फिर भी अगर लगा रहा हूं।
नहीं, ये तो <clears throat> ये तो नहीं, ये किया होगा तो सिर्फ एक ही उद्देश्य है, वो है एक्सटॉर्शन, पैसा निकालना, इसके सिवा दूसरा हो नहीं सकता। <clears throat> तो अभी मेरा एक सवाल है कि मुंबई पुलिस में सत्रह साल क्या पुलिस अधिकारी नहीं थे जो काम कर रहे थे? ये एक सचिन वाजे ही एक अधिकारी है कि जो आते ही सारे इंपॉर्टेंट केसेस उसको दे दिया। सत्रह साल मुंबई पुलिस का काम बंद था क्या?
तो मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि इसको क्यों इतना इंपॉर्टेंस दिया गया था। तो इसका मतलब ये है कि इसको जानबूझ के वापस लाया गया था और सारे ऐसे ही काम इसको करने के थे, इसलिए मुझे लगता है इसको यूज किया गया है। इसको जिन्होंने भी यूज किया है उसका तपास होना बहुत जरूरी है। आज एक पार्टी पावर में, कल दूसरी आएगी, लेकिन आम आदमी ये इन पावर वालों के हाथ में होते हैं, इनका भविष्य सेफ रखना जरूरी है।
बिल्कुल ठीक बात है आ, सर, समय की कमी थी लेकिन धन्यवाद खास तौर पर किशोर तिवारी जी का, उन्होंने कम से कम अपनी पार्टी का पक्ष इस जटिल मुद्दे पर रखा। राम कदम साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, पी के जैन जी, वाई सी पवार साहब, शुक्रिया आप सबका। Kurukshetra में आज बस इतना ही।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए India T V YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें IndiaTV के साथ।